नमस्कार, NBharat देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं नवेंदु शेखर झा। 2019 विश्व कप की चैंपियन 2023 विश्व कप से लगभग बाहर हो चुकी है। इंग्लैंड की टीम आज एक बार फिर से उसे विश्व कप में बड़ा हार का सामना करना पड़ा है। इंग्लैंड को श्रीलंका की टीम ने 8 विकेट से करारी शिकस्त दी है। इस विश्व कप में यह इंग्लैंड की चौथी हार है। अब इंग्लैंड के लिए सेमीफाइनल के दरवाजे लगभग बंद हो गए हैं। जिस देश ने क्रिकेट को जन्म दिया, जो देश मौजूदा समय में विश्व चैंपियन है, उसकी हालत इतनी खराब हो गई है कि लग रहा है कि इंग्लैंड की टीम आईसीयू में पहुंच गई है और इस विश्व कप में अब इंग्लैंड के लिए खोने को कुछ भी नहीं है। आज बेंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम में इंग्लैंड ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और इंग्लैंड की पूरी टीम 156 रन पर ऑल आउट हो गई। जी हां, सही सुना आपने, इंग्लैंड, उस इंग्लैंड की पूरी टीम जिसने पिछले बार विश्व कप जीता था, उसकी पूरी टीम 156 रन पर ढेर हो गई, वो भी श्रीलंका के आगे। इंग्लैंड की ओर से कोई भी बल्लेबाज अर्धशतकीय पारी भी नहीं खेल सका। बेन स्टोक्स ने सर्वाधिक 43 रन बनाए, उसके लिए भी उन्होंने 76 गेंदों का सामना किया। जॉनी बेयरस्टो ने 30 रन बनाए, डेविड मलान ने 28 रन बनाए, बटलर जो कि कप्तान हैं 8 रन बनाकर आउट हो गए। ये वही जोश बटलर हैं जो कि आईपीएल में जब गरजते हैं तो सारी टीमों में दहशत हो जाता है और जोश बटलर ने इसी साल आईपीएल में 4 शतकीय पारी खेली थी। 2016 में विराट कोहली के द्वारा एक आईपीएल में जो सर्वाधिक 4 शतक का कीर्तिमान बनाया गया था, उस कीर्तिमान की बराबरी की थी इंग्लैंड के कप्तान जोश बटलर ने। लेकिन इस विश्व कप में बटलर भी फ्लॉप हैं, पूरी इंग्लैंड की टीम भी फ्लॉप है। श्रीलंका की ओर से लाहिरू कुमारा ने 7 ओवर में 35 रन देकर 3 विकेट हासिल किए, तो रजीता को 7 ओवर में 36 रन देने के बाद 2 विकेट मिला। एंजेलो मैथ्यूज जो कि बहुत दिनों बाद टीम में वापसी कर रहे हैं, उन्होंने भी बेहतरीन गेंदबाजी की। 5 ओवर में 1 मेडन देकर 14 रन ही खर्च किए और 2 बहुमूल्य विकेट उनको प्राप्त हुई। तो साथ ही महेश तीक्षणा ने 8.2 ओवर में 1 मेडन देकर 1 विकेट प्राप्त किया और उन्होंने 21 रन खर्च किए। श्रीलंका की टीम जब बल्लेबाजी करने उतरी तो शुरुआती झटके लगे, लेकिन उसके बाद पाथुमा निशांका और सदीरा समरविक्रमा ने बेहतरीन बल्लेबाजी की और दोनों टीम ने, दोनों खिलाड़ियों ने टीम को जीत तक पहुंचा दिया। निशंका ने 77 रन बनाए सिर्फ 83 गेंदों में, 7 चौके और 2 छक्के जड़े। तो वहीं समरविक्रमा ने 54 गेंदों में 65 रन की शानदार बल्लेबाजी की, 7 चौके और 1 छक्के लगाए। दोनों बल्लेबाजों ने तीसरे विकेट के लिए 137 रन की बड़ी पार्टनरशिप की, जिसके दम पर श्रीलंका ने इंग्लैंड को 8 विकेट से हरा दिया। और अब पॉइंट्स टेबल में इंग्लैंड की टीम 9वें स्थान पर पहुंच गई है। उसके 4 हार हो गए हैं और सिर्फ 1 जीत।
और अंक सिर्फ दो और नेट रन रेट भी माइनस में है, माइनस one point nine zero two. यह इंग्लैंड की टीम का नेट रन रेट है। अब इंग्लैंड के लिए सेमीफाइनल के सारे दरवाजे बंद हो गए हैं और आप मान लीजिए कि मौजूदा विश्व चैंपियन इस विश्व कप से बाहर हो गया है। कल विश्व कप में एक और अहम मुकाबला है पाकिस्तान और दक्षिण अफ्रीका के बीच। जो अगर पाकिस्तान उस मैच को जीतेगी तो उसके सेमीफाइनल में पहुंचने की संभावना बनी रहेगी और अगर दक्षिण अफ्रीका जीतता है तो वैसे ही दक्षिण अफ्रीका पॉइंट्स टेबल में नंबर दो पर है, कल और मजबूती से आगे बढ़ेगा। एक बड़ी खबर आपको बता दें कि वेरी वेरी स्पेशल लक्ष्मण यानी कि वीवीएस लक्ष्मण टीम इंडिया के नए कोच होंगे। बीसीसीआई द्वारा वीवीएस लक्ष्मण के नाम की घोषणा कर दी गई है और विश्व कप में राहुल द्रविड़ के बाद वीवीएस लक्ष्मण अब विश्व कप के बाद टीम इंडिया के हेड कोच होंगे। तो फिलहाल sports से जुड़ी खबरों में इतना ही। नमस्कार। नमस्कार, NBharat देख रहे हैं।